हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब खुश होंगे, मस्त होंगे, दुरुस्त होंगे। Kavya and Mumma vlog में बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने चैनल में। तो यहाँ पर अभी मैं नहा करके आ गई हूँ और आज ना कपड़े थोड़े से ज़्यादा हो गए थे हाथ से ही धुलने वाले, क्योंकि बच्चों ने बच्चों की सुबह स्कूल था, आज एग्ज़ाम था, तो वहीं उतार उतार के बाथरूम में ही डाल के छोड़ के चले गए थे, क्योंकि वैसे तो सूखे रहते हैं तो मशीन में ही धुल जाते, लेकिन गीले थे और नहाना था ही मुझे, तो मैंने बस वहीं हाथ से निकाल दिए। मैंने कहा चलो कोई बात नहीं, इसी तरह हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। और मैं आपको पता ही है कि मैंने अभी पापड़ बनाए थे ना, तो वो पापड़ की पन्नी वगैरह सब मुझे धुलनी थी और मेरी साड़ियाँ, साड़ी वाड़ी रखी थी वो धुलनी थी। तो ऐसे करके थोड़े थोड़े पूरे सब बच्चों के मिला के थोड़े बहुत कपड़े हो ही जाते हैं डेली, जो मतलब जिसको डिनाई नहीं कर सकते हैं, धुलने ही रहते हैं, तो हो जाता है। सुबह सुबह क्या है, जल्दी सारे काम कर लो, सुबह उठ के तो सारे काम हो जाता है। और मुझे जाना है थेरेपी के लिए, लेकिन प्रो, प्रोग्राम जो है थेरेपी का हो नहीं पाया, इसीलिए आप देख रहे हैं मैंने बालों को भी नहीं पूछा, नहा के आई सीधे मेथी धुली और बस यहाँ पर आज नाश्ते में बन, बनाने जा रही हूँ मेथी के पराठे। इसको खूब अच्छे से दो तीन पानी से धुलने के बाद फिर मैंने इसमें जार में ले लिया है इसको। और मैं हमेशा से ही ना मेथी के पराठे इसी तरह से बनाती हूँ, मेथी बथुआ सब चीज़ें, क्योंकि उबालने से ना उसकी सारी ताकत ख़त्म हो जाती है। इसी में मैंने दो मिर्ची डाल दी है, आ, मतलब हरी वाली, दो नहीं एक ही डाली मैंने, क्योंकि अच्छे से तो खूब अच्छा पेस्ट बन जाएगा। और हल्का अगर बहुत अच्छा पेस्ट नहीं भी बना तो भी चलेगा। और उसके बाद मैं यहाँ पर चढ़ा दी है चाय, जो कि फटाफट चाय बन रही है। तब तक मैं इधर लगा लूँगी आटा। तो बच्चों को तो चाय से खैर मतलब नहीं है, लेकिन हाँ पराठे सेक के खिला दूँगी। और सुबह जब गए थे बच्चे आ, मतलब स्कूल के लिए, तो दूध टोस्ट और चने मैंने नाश्ते में थोड़े से बनाए थे। तो ये है कि थोड़ा बहुत नाश्ता हो गया, बच्चे हैं इनको दो दो घंटे में भूख लगती है तो। और मेरे बच्चों को ना मेथी के पराठे बहुत ज़्यादा पसंद है, लेकिन अगर आप सब्ज़ी बना दो तो ये बिल्कुल भी नहीं खाते। तो मैंने कहा चलो ठीक है कोई बात नहीं, हरी सब्जियाँ किसी भी तरह लें, फ़ायदेमंद ही रहती हैं। तो बस यहाँ पर फटाफट से बना करके मुझे देखने आगे के काम जल्दी से।
होंगे तो अभी चाय नाश्ता सब कुछ हो चुका है, सब बच्चे नाश्ता वास्ता कर चुके हैं और ये लोग आज एग्ज़ाम था ना तो सुबह जल्दी गए थे और 10 बजे के करीब लौट आए, तभी मैंने फिर पराठे वगैरह सेके और सब कुछ हो चुका है और आज जाना था थेरेपी के लिए, लेकिन ये थे नहीं। तो ये बोले मुझसे कि तुम चली जाओ अकेले और मैं आऊँगा तो तुम्हें ले लूँगा, लेकिन ये टाइम से आ भी नहीं पाया। और दूसरी बात कि यहाँ पर हो रही है बारिश, यहाँ का जो मौसम है ना बहुत ही खतरनाक हो रहा है एकदम। घूमने जाने वाला। बारिश हो रही झिम रिम झिम रिम झिम रात से बारिश हो रही कल से तो एकदम काफ़ी ठंडा मौसम इधर हो चुका है। तो मैं एक मिनट आपको बैक कैमरा करके यहाँ का मौसम दिखाती हूँ तो आप भी इंजॉय करिए। यहाँ हमारे यहाँ का मौसम बहुत ठंडा, बहुत पानी भी ठंडा आ रहा है, बहुत अच्छा लग रहा है आपको बताऊँ, क्योंकि यहाँ कई दिन से गर्मी बहुत पड़ रही थी। और पता है क्या हुआ कि पापड़ मैं आज सोच रही थी बनाऊं, लेकिन इतना कल से अंधेरा एकदम छाया है, धूप निकल ही नहीं रही है, तो फिर पापड़ बनाना पॉसिबल ही नहीं है। तो मैंने आज बनाना कैंसिल कर दिया। मैंने कहा थोड़ा धूप वूप निकले तब मैं स्टार्ट करूँ। थोड़े से मैं बना चुकी थी, आपने देखा ना, तो अभी मैं चिप्स वगैरह और जो पूरे आलू के, खाली आलू के बनते वो ये सब मुझे बनाने थे, लेकिन मैंने बनाना इसीलिए कैंसिल कर दिया। <laughs> तो चलिए मैं दिखाती हूँ आपको, और ये थोड़ी देर में आ जाएंगे, वही एक बजे तक आ जाएंगे। तो मेरा नाश्ता वास्ता हो चुका है और खाने की है तैयारी, तो आप बने रहिए वीडियो में अभी। और मैंने आपको बताया था ना कि कुछ चीज़ें मैंने मंगाई है मीशो से ही ऑनलाइन, तो वो चीज़ें मेरी आ चुकी हैं। तो एक की तो मैंने Unboxing कर ली है, एक की अभी मैं करूँगी, आपके साथ भी शेयर करूँगी कि मैंने क्या मंगाया है। तो जो oil डिस्पेंसर मैंने मंगाए थे ना, बहुत अच्छे आए हैं, मैं बहुत ज़्यादा सेटिस्फाई हुई हूँ, मैं बता रही हूँ आपको, बहुत ज़्यादा मुझे पसंद आए वो। तो और जो दूसरी चीज़ मंगाई है तो वो मैं आपके साथ खोलूँगी, Unboxing करूँगी, तब आप भी देखिएगा। तो बने रहिए वीडियो में।
तो आप देख सकते हैं हमारे घर का माहौल कितना आ, मतलब गजब का है। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप, रोड भी मेरे घर के बाहर की पूरी बन चुकी है। और ये मिट्टी के चौखाने देख रहे हैं, मिट्टी की ना क्यारी जैसी बनाई गई थी, फिर इनके ऊपर भरा गया था पानी। तो फिर ये सब करने के बाद, थोड़ा बैठने के बाद फिर मैं आ गई थी रसोई में। तो यहाँ पर मैं दूध मेरा एक दिन पहले का थोड़ा सा बचा हुआ रखा था और थोड़ा सा मैंने आज वाले नए वाले दूध में से ले लिया। तो यहाँ पर मैं बना रही हूँ पनीर, क्योंकि दूध बच जाता है तो उसका मैं इस्तेमाल इसी तरह से करती हूँ कि कभी खीर बना ली तो कभी पनीर बना लिया, क्या है इससे सब लोग अपना खा लेते हैं, हो जाता है। तो इसी तरह बस उसमें थोड़ा सा विनेगर डालने के बाद फिर मैं उसको फट जाएगा, बस इसको इस तरह से छन्नी में छान लेंगे। और पनीर ना बहुत अच्छा इस तरह से घर पे बन जाता है। और सबसे बड़ी बात है कि उसी दूध में, उसी बजट में हमारा सब काम हो जाता है। दूसरी बात कि हमें बाहर से लाना भी नहीं पड़ता है, पनीर घर का होता है, शुद्ध होता है, जब मन आए तब बनाएं और जब मन आए तब खाएं। और इस पानी को भी मैं इस्तेमाल कर लेती हूँ, इससे आटा लगा लो या फिर जैसे चावल बनाने हैं तो उसमें यही पानी यूज़ कर लेते हैं।
तो इस तरह से मैं पानी का भी इस्तेमाल करती हूँ। तो कहते हैं ना, आम के आम गुठलियों के दाम, सब मतलब पूरी <laughs> निकाल लेते हो। बस इसके ऊपर एक प्लेट रख के या चौकी रख के भारी कुछ रख देना है। तो मैंने यहाँ पर चावल का डिब्बा रख दिया है। उसके बाद आप, आपको पता ही है कि मैंने बच्चों के रूम के धुले थे पर्दे, जो कि मुझे दो दिन से टाइम बिल्कुल नहीं मिल रहा था कि मैं पर्दे लगा सकूँ। तो फाइनली आज मुझे टाइम मिल गया है। तो मैं सोच रही हूँ अभी खाना बनाने में है टाइम, और नाश्ता अभी हैवी किया ही है बच्चों ने, तो खाना लेट खाया जाएगा। तब तक ये जितने भी पेंडिंग काम है ना वो सारे मैं कर लूँगी। तो यहाँ पर मैं बच्चों के रूम के लगा रही हूँ पर्दे, तो आप देखिए कितने साफ़ हो गए हैं और बहुत ही मतलब अच्छा लग रहा है लगाने के बाद। तो ये रूम तो मेरा अच्छे से हो गया है, लेकिन बस यही है ना, जितना दिन तुम करो और दो तीन दिन ही सेट रहता है, फिर से बच्चे बिगाड़ देते हैं और यही हो जाता है बस, और कुछ नहीं। आप देख रहे हैं इधर का मैं कम्बल से मैंने पर्दा डाल रखा था क्योंकि धूप इतनी भर जाती थी इसलिए। और यहाँ पर ये अलमारी का पर्दा भी मैंने धुला था, तो देखिए वो भी सेट हो गया है। क्या है ना, इससे कोई भी पहले इसमें अलमारी में पर्दा नहीं था, लेकिन फिर मैंने लगवा लिया कि फर्नीचर तो जब होगा तब होगा, तब तक के लिए कुछ इस तरह जैसे बंद कर दो तो सारी चीज़ें बुक्स वगैरह जो भी बच्चों की रखी हैं दिखेंगी नहीं। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और न्यू है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन पे ज़रूर क्लिक करें ताकि आपको हमारे सारे नोटिफिकेशन आ सकें और आप हमारे सारे वीडियोस का लुत्फ़ उठा सकें। तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करिएगा हमारे इस वीडियो के लिए।
से मैं आ गई थी किचन में, मैंने कहा देखो अपने पनीर को, लगभग डेढ़ घंटे हो गए थे, एक डेढ़ घंटे। तो ये देखिए कितना मस्त पनीर बना है। और मैं ना पिछली बार मैंने छोटे छोटे पीसेस में कट करके रख दिया था, तो आज मैं वैसे नहीं रखूँगी क्योंकि पता नहीं कौन सा पनीर हमें बनाना पड़ जाए। और यहाँ पर मैं करने जा रही हूँ Unboxing, जो कि मैंने मीशो से ऑयल डिस्पेंसर मंगाए थे। और मुझे oil Dispenser ना काफ़ी टाइम से लेने थे, लेकिन मैं कंफ्यूज थी कि कौन से लूँ, मतलब कहने का कि ग्लास वाले लूँ या फिर स्टील वाले लूँ। कंफ्यूज थे क्योंकि बच्चे छोटे हैं तो कांच वाले भी मैं ले नहीं सकती, क्योंकि कई बार बच्चों के हाथ लग जाती कोई चीज़ तो टूट जाती है, इसलिए जब ये समझदार हो जाएंगे तो देखूंगी, फिर से चेंज करूंगी। अभी तो फ़िलहाल मैंने स्टील के मंगाए हैं और इनकी क्वालिटी और थोड़ा सा कैमरा हिल रहा है, प्लीज़ तो ध्यान रखिएगा क्योंकि मेरी बेटी वीडियो बना रही है इसलिए। और ट्राइपॉड ना थोड़ा सा मेरा टूट गया है, कुछ ना कुछ बता रही हूँ, परेशानी आ ही रही है, सीधी ज़िंदगी जी नहीं पा रहे हैं एकदम भी, कभी कुछ। और नेक्स्ट जो है ये मैंने अमेज़न से मंगाया है, ये मतलब मीशो से नहीं है। तो ये है एक काउंटर टॉप पे रखने के लिए रैक, जो कि मुझे काफ़ी टाइम से लेनी थी, लेकिन मुझे ये सुंदर लग रही थी। पहले मैंने एक बार स्टील की भी मंगाई थी, लेकिन स्टील का की मुझे कम अच्छी लगी, स्पेस उतना ज़्यादा नहीं था जितना मुझे चाहिए। तो ये मुझे बहुत अच्छी लगी तो मैंने इसको ऑर्डर किया था और मैं इसको मतलब रखूँगी, मुझे बहुत अच्छी लगी। थोड़ा सा आ, हमारे किचन में ना रिच लुक देगी ये रैक, इसलिए इस पे बॉक्सेस तो बहुत ज़्यादा नहीं आएंगे, लेकिन सुंदर लगेगी, बस ये बात है।